Hello friends, Deepa's kitchen and cosmetics में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे aloo besan roll. यह बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी nasta बनता है। यह nasta आप 10 से 15 दिन तक store कर कर रख सकते हैं। पर उससे पहले जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन के बटन को दबाने से मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास बहुत ही आसानी से आ जाता है। चलिए शुरू करते हैं। एक कटोरी besan है, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च, आप तीखा चाहे तो और ले लें, नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच जीरा। दो उबले हुए aloo हैं, इनको कद्दूकस करना है। Aloo हमको बहुत ही अच्छे से कद्दूकस करना है, इसमें गुलठियाँ बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। Aloo को हम इस कद्दूकस करने के बाद इसको थोड़ा और मैश करेंगे। गुलठियों की बिल्कुल संभावना नहीं रहनी चाहिए, nasta अच्छा नहीं बनता है। फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके besan मिलाएंगे। जितनी हमको besan की आवश्यकता होगी हम उतना ही मिलाएंगे। हमको यहाँ एक अच्छा सा डो बनाना, ना ज़्यादा सख्त हो और ना ज़्यादा मुलायम हो। फिर हम इसमें सारे मसाले मिलाएंगे। Besan हमको थोड़ा-थोड़ा करके ही मिलाना है, इस बात का आप ध्यान रखें। धनिया पत्ता, धनिया पाउडर लेंगे, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, जीरा, इन सारे मसालों को हम मैश करेंगे। सारे मसालों को मिला लेंगे। हमको बहुत ही बढ़िया अच्छा सा एक डो बनाना है, ना ज़्यादा सख्त हो और ना ज़्यादा मुलायम। देखिए हमको besan की आवश्यकता और पड़ी है, हम besan और लेंगे। इसी तरह से आपको एक अच्छा सा डो बनाना है। फिर हम इसमें थोड़ा सा हाथों में तेल लेंगे, इसको हम एक अच्छा सा चिकना देंगे, बनाएंगे। तेल मिलाने से ये हमारे हाथों पे चपकता नहीं है। इसमें हम अच्छे से बना के अच्छा सा डो बना कर रख लेंगे। इस तरह से हमको बढ़िया सा डो बना लिया। देखिए हमारा डो बिल्कुल बनके तैयार हो गया, ना ज़्यादा सख्त है ना ज़्यादा मुलायम है। फिर हम छोटी-छोटी लोइयां लेंगे। इस तरह से हमने लोइयां लिए और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे।
इस पर थोड़ा ऑयल लगा लें और फिर एक पॉलीथीन में हम इसको रखेंगे इस तरह से और इसको हमें प्रेस करना है। आप किसी भी चीज़ से प्रेस कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक लकड़ी के पीढ़े से प्रेस किया है। इस तरह से आप दबाएं, ये बहुत ही आसानी से बन जाता। अगर आप बेल कर बनाना चाहते हैं तो आप बेल कर बना सकती हैं। देखिए इस तरह से हमको प्रेस करना अच्छे से। अगर आप इसको मुलायम चाहती हैं थोड़ा सा मोटा बनाएं, अगर आप क्रिस्पी बनाना चाहती हैं थोड़ा सा पतला बनाएं। इस तरह से आप कटर की सहायता से इसको काटें और ये जो बचा हुआ है इसको साइड में रख दें, फिर हमारा नेक्स्ट रोल बनाने के काम आएगा। इसको इस तरह से लें और ऐसे इसको रोल बनाएं। देखिए हमारा रोल बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। इस तरह से हमको रोल बनाना है। सारे रोल हमको बनाकर इसी तरह से रख लेना है। ये हमारे सारे रोल बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए इसको इस तरह से रख लेंगे, फिर हम इसको फ्राई करेंगे। आप सरसों के तेल में ही रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर सकती हैं। इनको धीमी धीमी आंच पर हमको फ्राई करना है। धीमी धीमी आंच पर नाश्ता फ्राई करने से बहुत ही क्रिस्पी बनता है और अंदर तक पक जाता है। इसको हमको चलाते हुए फ्राई करना है, जिसका रंग एक समान आएगा। ये धीमी धीमी आंच पर नाश्ता पकता है तो अंदर तक रोल अच्छे से सिक जाते हैं। इसको हमको गोल्डन फ्राई करना है। देखिए हमारे हल्के गोल्डन हो गए हैं। इस तरह से हमको धीमी आंच फ्राई किया हुआ नाश्ता अच्छा बनता है और ये हमारा नाश्ता बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। अब इसको एक बर्तन पर सर्व करेंगे। देखिए हमने ये बिल्कुल निकाल लिए हैं। अब अगर आप इसमें ऊपर से मसाला चाहती हैं तो आप इसमें चाट मसाला, बुकनू मिलाकर आप इसको सर्व कर सकती। अगर आप नहीं चाहती हैं तो मत मिलाएं। और ये नाश्ता बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।